नमस्ते बच्चों, आज हम विषय हिंदी कक्षा तीसरी में टॉपिक aa matrawale shabd के बारे में सीखेंगे, यानी आ की मात्रा से बनने वाले शब्द के बारे में पढ़ेंगे। बच्चों, जैसा कि आप सभी पिछले वीडियो में सीखे थे अ की मात्रा, अ की मात्रा में आप सभी यह जाने थे कि अ स्वर की कोई मात्रा नहीं होती है। अ की मात्रा केवल हम व्यंजनों के वर्णों को पूर्ण करने के लिए करते हैं। जैसे क, क के नीचे हल्का चिन्ह लगा हुआ है तो उसका उच्चारण क्या होगा बच्चों? आधा क प्लस अ की मात्रा मिलकर क्या बनेगा? क। उसी तरह दूसरा उदाहरण देखेंगे, थ, थ के नीचे हल्का चिन्ह लगा हुआ है तो उसका उच्चारण क्या होगा बच्चों? आधा थ प्लस अ की मात्रा मिलकर क्या बनेगा? थ। तो इसी तरह बच्चों अ की मात्रा का प्रयोग किया जाता है व्यंजनों के वर्णों को पूर्ण करने के लिए। तो बच्चों अ स्वर के बाद कौन सा स्वर आता है? आ। यस। तो बच्चों आ की मात्रा में आप सभी क्या सीखे थे कि आ की मात्रा का स्वर चिन्ह होता है खड़ी रेखा। बच्चों हम हमेशा खड़ी रेखा आ की मात्रा की जो होती है वह हम व्यंजनों के वर्णों के बाद लगाते हैं। जैसे ख, ख प्लस आ की मात्रा मिलकर क्या बनेगा बच्चों? खा। उसी तरह दूसरा उदाहरण देखेंगे, व प्लस आ की मात्रा मिलकर क्या बनेगा? वा। तो बच्चों इसी तरह हम आ की मात्रा का प्रयोग करते हैं व्यंजनों के वर्णों के बाद। तो बच्चों आज हम आ की मात्रा के अक्षरों से बनने वाले शब्द के बारे में सीखेंगे। aa matrawale shabd में हम आज सीखेंगे दो अक्षरों वाले शब्द, तीन अक्षरों वाले शब्द और चार अक्षरों वाले शब्द के बारे में पढ़ेंगे। दो अक्षरों वाले शब्द। तो बच्चों पहला शब्द है, बच्चों ये कौन सा चित्र है? ये कौन से हमारे शरीर का अंग है? यस, ये है कान। कान यानी क्या होता है बच्चों? ईयर। तो बच्चों कान हमारे शरीर का एक महत्वपूर्ण अंग है और कान के ही द्वारा हम सभी आवाज़ों को सुन सकते हैं। अब दूसरा शब्द है बच्चों, ये कौन सा चित्र है जो हम सभी रोज खाते हैं? यस, ये है खाना। खाना यानी क्या होता है बच्चों? फूड। आप सभी को भी बहुत पसंद है ना टेस्टी टेस्टी फूड? यस। अब तीसरा शब्द है गाल। गाल यानी क्या होता है बच्चों? चीक।
चौथा शब्द है बच्चों, ये कौन सा चित्र है? यस, ये है बाल। बाल यानी क्या होता है बच्चों? हेयर। पांचवा शब्द है बच्चों, ये कौन सा चित्र है? यस, वेरी गुड बच्चों, यह है बोट। बोट यानी क्या होता है बच्चों? नाव। आप सभी बारिश के मौसम में कागज की नाव बनाते हो ना और पानी में छोड़ते हो, यानी बोट सेल करते हो, तो उसे क्या कहते हैं? यानी नाव। अब छठवां शब्द है बच्चों, यह कौन सा चीज़ है? ये कौन सा चित्र है जो आप सभी बारिश के मौसम में इस्तेमाल करते हो? यस, वेरी गुड बच्चों, यह है अम्ब्रेला। अम्ब्रेला यानी क्या होता है? छाता। तीन अक्षरों वाले शब्द। पहला शब्द है कागज। कागज यानी क्या होता है बच्चों? पेपर। अब दूसरा शब्द है बच्चों, यह कौन सी सब्जी है? यस, ये है कैरोट। कैरोट यानी क्या होता है बच्चों? यानी गाजर। अब तीसरा शब्द है बच्चों, ये कौन सा चित्र है? यस, ये है शिप। शिप यानी क्या होता है? जहाज। अब चौथा शब्द है बालक। बालक यानी क्या होता है बच्चों? यानी बॉय। अब पांचवा शब्द है बच्चों, ये कौन सा चित्र है जिसमें हम सभी रहते हैं अपने परिवार के साथ? यस, ये है हाउस। हाउस यानी क्या होता है? मकान। अब छठवां शब्द है बच्चों, ये कौन सी सब्जी है? यस, ये है पालक। पालक यानी क्या होता है बच्चों? यानी स्पिनच। चार अक्षरों वाले शब्द। पहला शब्द है बच्चों, ये कौन सा चित्र है? यस, यह है स्काई। स्काई यानी क्या होता है बच्चों? यानी आसमान। अब दूसरा शब्द है, यह है बच्चों टमाटर। टमाटर यानी क्या होता है? यानी टोमेटो। अब तीसरा शब्द है बच्चों, यह कौन सा चित्र है जहां आप सभी रोज पढ़ाई करने जाते हो? यस, यह है स्कूल। स्कूल यानी क्या होता है बच्चों? यानी पाठशाला। अब चौथा शब्द है भगवान। भगवान यानी क्या होता है बच्चों? यानी गॉड। हम सभी रोज प्रार्थना करते हैं ना भगवान से। अब पांचवा शब्द है बच्चों, यह कौन सा चित्र है? यस, यह है किंग। किंग यानी क्या होता है? बादशाह। अब छठवां शब्द है बच्चों, यह कौन सा चित्र है? यस, यह है एनिमल्स। एनिमल्स यानी क्या होता है? जानवर।
स्वाध्याय प्रश्न पहला, दिए गए अक्षरों को जोड़कर शब्द बनाओ। बच्चों, यहाँ प्रश्न में आ की मात्रा वाले संबंधित कुछ अक्षर दिए गए हैं, आपको उन अक्षरों को जोड़कर शब्द बनाने हैं। तो पहला है प्रश्न का प्लस र, तो बच्चों क्या बनेगा शब्द? कार। Yes, very good. अब दूसरा प्रश्न है पा प्लस ल प्लस क, तो बच्चों क्या बनेगा शब्द? पालक। अब तीसरा प्रश्न है छा प्लस ता, तो बच्चों क्या बनेगा शब्द? छाता। चौथा प्रश्न है रा प्लस जा, तो बच्चों कौन सा शब्द तैयार होगा? राजा। पांचवा प्रश्न है बा प्लस द प्लस ल, तो बच्चों कौन सा शब्द बनेगा? बादल। अभ्यास। बच्चों, यह अभ्यास आप सभी का होमवर्क है। आप सभी को यह होमवर्क आपके किताब में लिखना है। दिए गए चित्रों को पहचान कर उनके नाम लिखो। बच्चों, यहाँ प्रश्न में चित्र दिए गए हैं, आपको उन चित्रों को पहचान कर उनके नाम लिखना है। तो बच्चों, पहला चित्र है, बच्चों ये कौन सा फल है? यस, यह है आम। तो उसी तरह बच्चों आपको बाकी चित्रों को भी पहचान कर उनके नाम लिखना है। बच्चों, आज हम सभी क्या सीखे? यस, aa matrawale shabd के बारे में सीखे। आशा करती हूँ आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा aa matrawale shabd.